Hello guys, welcome back to K2K Motovlogs. So ये है बजाज की All New Pulsar P150 का BS6 Phase 2 compliant variant और आज की इस वीडियो में हम इस बाइक का डिटेल्ड रिव्यू करेंगे। इस बाइक के अंदर कैसे फीचर्स हैं, क्या इसके अंदर नया है, इस बाइक में आपको क्या माइलेज मिल जाएगी, क्या इसकी टॉप स्पीड है और क्या इसका प्राइस है, क्या आपको On-Road Price मिलेगा। सो बजाज की पल्सर P150 recently market में लॉन्च हुई थी और अभी इसका BS6 Phase 2 compliant variant भी बजाज के शोरूम पे आ गया है। और ये इस बाइक का twin disc brake split seat वाला वेरिएंट है जिसका एक शोरूम प्राइस है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, एक लाख बीस हज़ार रुपये। और दिल्ली में इसका On-Road Price आपको मिलेगा एक लाख पैंतालीस हज़ार रुपये के आसपास, one lakh forty five thousand के आसपास। पल्सर P150 में माइलेज आपको 45 टू 50 के एम पी एल के आसपास की मिलेगी और ये काफ़ी अच्छी कम्यूटर टाइप की बाइक है जिसके इंजन रिफाइनमेंट काफ़ी अच्छी है, इसके ओवरऑल लुक्स, डिज़ाइन और स्टाइल भी काफ़ी अच्छे हैं। दिखने में बाइक काफ़ी हद तक पल्सर N160 से इंस्पायर्ड है क्योंकि इसकी रियर प्रोफाइल काफ़ी हद तक N160, N250 की जैसी है और इसकी टॉप स्पीड आपको 125 किलोमीटर पर आवर के आसपास की मिलेगी। और बात करें बाइक के लुक्स, डिज़ाइन और स्टाइल के बारे में तो स्टार्ट करते हैं फ्रंट से। सबसे ऊपर बाइक में एक फ्रंट वाइजर दिया गया है जो काफ़ी छोटा सा है। नेकेड बाइक्स में ऐसे ही टाइप के वाइजर्स होते हैं। और उसके नीचे बाइक के हेडलाइट काउल के ऊपर ब्लैक कलर दिया गया है जो पियानो ब्लैक कलर है और इसके साइड में दोनों तरफ ब्लू कलर की स्ट्रिप्स भी हैं। और बाइक का हेडलाइट काउल भी देखने में काफ़ी अच्छा है। और बाइक में bi functional single LED projector headlight है। ये वही एलईडी हेडलाइट है जो पल्सर N160 के अंदर आती है और इसके साथ में एलईडी डीआरएल्स भी हैं। फ्रंट से देखने में बाइक काफ़ी स्पोर्टी सी लगती है। यहाँ पे नीचे आपको एबीएस की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। इस बाइक में सिंगल चैनल एबीएस है, डुअल चैनल एबीएस का इसके अंदर कोई भी ऑप्शन नहीं है। फ्रंट फेंडर के ऊपर आपको मेटेलिक ब्लैक कलर मिलेगा और इसमें पीछे की तरफ मैट ब्लैक कलर है। बाइक में आपको 31 mm के टेलीस्कोपिक टाइप के सस्पेंशन मिलेंगे फ्रंट में। 260 mm की इसके अंदर फ्रंट में डिस्क ब्रेक है जिसके साथ में आप एबीएस रिंग देख सकते हो। और बाइक में ब्लैक कलर के अलॉय व्हील्स हैं। टायर की बात करें तो इसमें 90 अपॉन 90 सेक्शन का फ्रंट में टायर है और बाइक के अलॉय व्हील्स का डिजाइन भी काफी अच्छा है और सस्पेंशन के ऊपर रिफ्लेक्टर्स भी हैं जो दोनों साइड हैं और बाइक में ब्लैक कलर का ही ब्रेक कैलिपर है। सो फ्रंट से देखने में बाइक काफी स्पोर्टी लग रही है और कम्यूटर सेगमेंट में इसका ये डिजाइन काफी अच्छा है। हेलोजन टाइप की इस बाइक के अंदर आपको टर्न इंडिकेटर्स मिलेंगे, एलईडी इंडिकेटर्स का इसके अंदर कोई भी ऑप्शन नहीं है। लेकिन बाइक के टैंक श्राउड्स का डिजाइन काफी अच्छा है, ये काफी हद तक N160 से ही इंस्पायर्ड है। इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी 14 लीटर्स की है जो सेगमेंट में काफी अच्छी है। और बाइक के फ्यूल टैंक के ऊपर आपको दोनों साइड पल्सर का 3D लोगो देखने को मिलेगा। टैंक श्राउड्स के ऊपर ब्लैक कलर है जिसके साथ में ब्लू कलर की स्ट्रिप्स भी हैं। काफी स्पोर्टी टाइप के टैंक श्राउड्स हैं जिसकी वजह से बाइक की साइड प्रोफाइल भी देखने में काफी अच्छी है। और बाइक के इंजन काउल के ऊपर भी मेटेलिक ब्लैक कलर है जिसके साथ में ब्लू कलर की स्ट्रिप यहाँ भी है। और बाइक का बेस्ट पार्ट ये भी है कि इसके अंदर आपको किक का ऑप्शन मिल जाएगा, यानी कि बाइक में किक दी गई है। सो इमरजेंसी के केस में आप किक के साथ भी बाइक को स्टार्ट कर सकते हो। और इंजन के बारे में बात करें तो बाइक में 149.68 सीसी का 4 stroke single cylinder air cooled engine है जिसकी पावर 14.5 पीएस है, 13.5 एनएम का टॉर्क है। बाइक में 5 स्पीड गियर बॉक्स है, यानी कि 5 गियर दिए गए हैं बाइक में। सो कम्यूटर सेगमेंट के अकॉर्डिंग इसकी आउटपुट फिगर्स काफ़ी डिसेंट हैं।
और एक्चुअल में बाइक की परफॉर्मेंस भी आपको काफ़ी डिसेंट मिल जाएगी। इसका बेस्ट पार्ट ये है कि अपनी सेगमेंट में काफ़ी लाइट वेट है, क्योंकि इसका वेट सिर्फ 140 केजी है, जिसकी वजह से इसका पावर टू वेट रेशियो भी काफ़ी अच्छा है। सो इसका इनिशियल एक्सेलरेशन और पिकअप आपको काफ़ी डिसेंट मिल जाएगा और कम्यूटर सेगमेंट में ये भी एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। और ये इस बाइक का इबोनी ब्लैक ब्लू कलर है, जिसमें पूरी बाइक के ऊपर ब्लैक कलर दिया गया है, जिसके साथ में ब्लू कलर की स्ट्रिप्स भी हैं काफ़ी जगह पे, यानी कि ड्यूअल टोन टाइप की कलर कॉम्बिनेशन और ग्राफिक्स काफ़ी अच्छे दिए गए हैं बाइक में। दूसरी साइड भी पल्सर का थ्री डी लोगो है बाइक के फ्यूल टैंक के ऊपर और बाइक में आपको लेग गार्ड भी मिल जाएगा। दूसरी साइड भी इंजन के ऊपर बजाज की बैजिंग है और ये ई ट्वेंटी कंपेटेबल है, यानी कि ट्वेंटी परसेंट इथेनॉल और एट्टी परसेंट पेट्रोल के मिक्सचर पे चल सकती है। साथ ही इस बाइक में OBD-2 सेंसर भी है, जिसकी वजह से ये B S six phase two के नॉर्म्स को फॉलो कर रही है। बाइक के फ्यूल टैंक के ऊपर भी आपको मेटेलिक ब्लैक कलर मिलेगा और बाइक में क्लिप ऑन टाइप का हैंडल बार है, जिसकी वजह से इसका राइडिंग पोस्चर थोड़ा सा अग्रेसिव है, लेकिन मिड सेट फुट पैक्स होने की वजह से बाइक का राइडिंग पोस्चर थोड़ा सा कंफर्टेबल साइड ही है। और इसमें आपको एनालॉग प्लस डिजिटल टाइप का इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, जिसके अंदर गियर पोजीशन इंडिकेटर भी है, speedometer, tachometer, fuel gauge, clock, ये सभी बेसिक फीचर्स आपको इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल के अंदर मिल जाएंगे। ये वही सेम इंस्ट्रूमेंट कंसोल है जो पल्सर एन वन सिक्सटी के अंदर आता है। और बाइक में काफी वाइड टाइप का हैंडल बार है। हैंडल बार के लेफ्ट साइड में यहाँ पे high beam low beam switch दिया गया है और उसके नीचे की तरफ इंडिकेटर्स का स्विच है, उसके नीचे हॉर्न बटन है। और राइट साइड में आप देखोगे तो यहाँ पे इंजन किल स्विच है और उसके नीचे सेल्फ स्टार्ट बटन है। और बाइक के रियर व्यू मिरर्स की भी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी डिसेंट है और बाइक की फुट पैक्स की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, इसमें कोई डाउट नहीं है कि फुट पैक्स की क्वालिटी तो बजाज ने काफ़ी अच्छी दी है। और बाइक की रियर प्रोफाइल पे आपको P one fifty की बैजिंग मिल जाएगी जो व्हाइट कलर में है और यहाँ पे भी एक ब्लू कलर की स्ट्रिप है। बाइक में स्प्लिट टाइप की सीट्स हैं, सीट की कुशनिंग काफ़ी अच्छी है और पिलियन सीट का भी कंफर्ट काफ़ी अच्छा दिया गया है। पिलियन काफ़ी कंफर्टेबली आपके साथ राइड कर सकता है, आप लॉन्ग राइड भी कर सकते हो। और इस वेरिएंट में आपको स्प्लिट टाइप के ग्रैब रेल्स मिलेंगे, स्प्लिट टाइप की सीट मिलेगी, ट्विन डिस्क ब्रेक मिलेंगे। स्प्लिट टाइप के ग्रैब रेल्स काफ़ी अच्छा लुक देते हैं पीछे से, जिसकी वजह से बाइक के लुक्स काफ़ी स्पोर्टी आते हैं। पीछे की तरफ भी आपको हेलोजन टाइप के टर्न इंडिकेटर्स मिलेंगे और बाइक की एलईडी टेल लाइट बिल्कुल सेम वैसी ही है जैसी पल्सर एन वन सिक्सटी के अंदर है। और यहाँ पीछे की तरफ आपको साड़ी गार्ड मिल जाएगा और रियर में one hundred ten upon eighty section का टायर है। फ्रंट और रियर में दोनों ही 17 इंच के व्हील्स हैं बाइक में। और बाइक के रियर में pre load adjustable monoshock suspension दिया गया है। इसका ओवरऑल सस्पेंशन सेटअप काफी डिसेंट है। मोनोशॉक सस्पेंशन होने की वजह से इसके अंदर कंफर्ट आपको काफी अच्छा मिल जाएगा। और टू थर्टी एम एम की यहाँ पे रियर डिस्क ब्रेक दी गई है। और इस बाइक में first in segment under belly exhaust system दिया गया है। इस सेगमेंट की और किसी भी बाइक में आपको अंडर बेली एग्जॉस्ट सिस्टम नहीं मिलेगा। और बाइक की रियर प्रोफाइल भी देखने में काफी अच्छी है, काफी स्पोर्टी लुक आते हैं पीछे से। सो लुक्स, डिजाइन और स्टाइल के मामले में बजाज की पल्सर P150 काफी अच्छी है। एन वन सिक्सटी के जितने अच्छे लुक्स तो इसके नहीं है, लेकिन कम्यूटर सेगमेंट के अकॉर्डिंग इसके लुक्स काफी डिसेंट है। और one lakh forty five 5000 के आसपास का अगर आपका बजट है और आपको एक कम्यूटर टाइप की बाइक लेनी है तो फिर आप पल्सर P150 को कंसीडर कर सकते हो। लेकिन इस बाइक के अंदर आपको डुअल चैनल एबीएस का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा जो पल्सर N160 के अंदर दिया गया है। सो आपको बजाज की पल्सर P150 का BS6 phase two compliant variant कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Till then ride safe, drive safe.